हेलो दोस्तों, तो अगर आपको चेक करना है कि आपका CISF जो 2019 वाला फॉर्म रिजेक्ट हो गया है या फिर आपका admit card आएगा, ये आपको चेक कैसे करना है आज मैं आपको वही बताने वाला हूँ। आपको क्या करना है, ये 2022 गलत लिख दिया मैंने, आपको यहाँ CISF recruitment login करना है। यहाँ जब आप लॉगिन करोगे यहाँ तो आपको क्या करना है, देखो इस वेबसाइट पे CISF recruitment, अब आपको ये दिखेगा यहाँ, और यहाँ आपको क्या करना है, यहाँ लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ आपको कोई रजिस्ट्रेशन, वो रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं चाहिए, कोई पासवर्ड नहीं चाहिए। देखो आपको बता देता हूँ क्या करना है। तो यहाँ आपके जो, यहाँ देखो, यहाँ आपके लिखा हुआ है HC ministerial 2019 लिखा हुआ है, और ये 2000 कांस्टेबल फायर वाला है ये तो, और उसके बाद में यहाँ 2022 वाला भी है। यहाँ से आप admit card download कर सकते हो। उसके लिए आपको वो चाहिए जो रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह है वो, वो और पासवर्ड चाहिए था। 2019 वाले पे जब, जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको अपना नाम डालना पड़ेगा, फादर नेम डालना पड़ेगा और डेट ऑफ बर्थ डालनी पड़ेगी, जेंडर सेलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद में आप यहाँ ये कर दोगे ना, ये कैप्चर डाल दोगे तो आपका सिंपली आपको admit card आपका शो हो जाएगा। तो ये चीज़ अभी आप चेक कर लो आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है नहीं हुआ है, क्योंकि देखो 4 लाख कुछ थे छात्र और उसके बाद में उन्होंने 3 लाख कर दिया, तो 1 लाख की और छंटनी कर दी वहाँ। पहले वहाँ जब 2019 में कितना हुआ, 4,07,000 समथिंग कुछ छात्रों का वहाँ पास किया था। उसके बाद अभी जो न्यू नोटिस है उसमें 3 लाख, क्योंकि कुछ का दोबारा हुआ था तो बहुत सारे जने जॉब भी लग गए थे, उसके बाद में देने कम, कम ही देने आए थे दोबारा जब हुआ था, तो 1 लाख वहाँ छंटनी हो गई, तो अब 3 लाख रहे। अब एग्ज़ाम 3 लाख में से कितने देते हैं उस पर डिपेंड करेगा कि आपका जो सिलेक्शन इजी होगा या फिर, क्योंकि वैकेंसी देखो 419 ही है, तो टाइपिंग का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा टाइपिंग, ठीक है। तो 15-16 गुना तो बुलाएंगे, जो वैकेंसी है चार सौ उनतीस इंटू पंद्रह, पंद्रह, पंद्रह से 20 गुना तक ये बुलाएंगे टाइपिंग के लिए, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। जो जानकारी आपको दी गई है वो अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि वीडियो देखते तो सारे, लेकिन सब्सक्राइब बहुत कम जने करते हैं।